हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं महत्वपूर्ण बात आपके सामने लेकर आई हूँ। महत्वपूर्ण इसलिए है कि जब आप पितृपक्ष के दौरान अपने पितरों के निमित्त पानी दे रहे हैं, भोजन निकाल रहे हैं, उनका श्राद्ध कर रहे हैं, लगभग श्राद्ध समाप्त होने वाला है, दो दिन बचा हुआ है, दो या तीन दिन बचा हुआ है जब आपको वीडियो मिलेगी। तो ऐसे में हमारे मन में एक हलचल होती है कि हमारे ऊपर जो पूर्व से चला आ रहा है pitradosh है वो समाप्त हुआ या नहीं हुआ, हमारे पितृ हमसे प्रसन्न हैं या नहीं। तो आपको बता दूं, जब मैं सुबह आज पढ़ रही थी तो मुझे एक कुछ ऐसे संकेत निकले जो कि मुझे लगा कि आप सभी को जानना बहुत आवश्यक है। आपके मन में एक आस बधेगी, विश्वास होगा कि आपके पितृ आपके किए गए कार्यों से प्रसन्न है अथवा नहीं। तो बहुत सारे संकेत के लिए वीडियो मैंने बनाया था, आप लोग जो है उस वीडियो को देख करके काफ़ी लाभान्वित भी हुए। लेकिन ये संकेत जो है वो कुछ अलग है उन संकेतों की, यानी कि उसमें मैंने इस जो बात थी उसका जिक्र नहीं किया था। तो अब जो है आपके सामने पूर्णतया ये जानकारी है। तो इस बात को समझने की आपने आपको कोशिश करना होगा कि किस तरह से, और आपको ये भी पता है कि कोई भी चीज़ मैं शास्त्रोक्त ही बताती हूँ, कोई भी जानकारी ऐसे लोक मान्यता के आधार पर मेरी बिल्कुल भी नहीं होती है। तो ये जानकारी भी उसी तरह से बिल्कुल शास्त्रीय है और ये चीज़ आपको समझना होगा। तो जब आप अपने पितरों के निमित्त भोजन निकालते हैं और उनके लिए जल चढ़ाते हैं, उनका तर्पण करते हैं, तो हर किसी के मन में एक इच्छा होती है कि देवता के साथ साथ हमारे पितृ प्रसन्न हो। तो क्या आपके पितृ प्रसन्न है या नहीं, इन संकेतों को, इन बातों को ध्यान से समझिएगा तो शत प्रतिशत आपको इसका जवाब मिल जाएगा। क्योंकि pitradosh यदि लगा होता है तो ये जो चीज़ मैं बताने जा रही हूँ वो आपके साथ कदापि नहीं हो सकती। इन चीज़ों को ध्यान रखिए, ये जो है संकेत आपको प्राप्त हो ही नहीं सकता यदि आपके ऊपर pitradosh लगा हुआ है तो। तो देखिए, मैंने बताया था आपको कि पितृपक्ष में कौवों का अपना अलग महत्व है। आप सभी ने यदि वो वीडियो देखी होगी तो ये चीज़ आप समझते होंगे, आपको याद भी होगी। तो यदि देखी है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आपको पता है कि पितृपक्ष में कौवों का अपना अलग स्थान है। क्यों? क्योंकि एक बार जो है भगवान राम और माता सीता बैठे हुए थे और वहाँ इंद्र के पुत्र जयंत जो थे वो सीता माता को चोंच मार दिए। इससे राम जी क्रोधित होकर के जयंत को के ऊपर सीख के बाण का प्रहार किए। ऐसा करने से जयंत जो थे वो बिल्कुल डर गए और उनकी एक आंख भी राम के सीख बाण से फूट गई और वो भगवान राम से माफ़ी मांगने लगे। तत्पश्चात भगवान राम बोले कि जब श्राद्ध पक्ष आएगा तो उसमें तुम्हारे द्वारा मनुष्यों को कुछ संकेत दिया जाएगा, कुछ शकुन अपशकुन, जिससे मनुष्य जो है धरती लोक पे रहने वाले प्राणी समझ सकते हैं कि आ, तुम्हारे द्वारा किया गया भोजन पितरों को तो जाएगा ही, लेकिन वो उनके पितृ के आने का, उनके पितृ के प्रसन्न होने का, अप्रसन्न होने का सबका संकेत तुम्हारे द्वारा मानव मात्र को प्राप्त होगा। तो ये संकेत जो है इसी आधार पे मैं आपको बताने जा रही हूँ। गरुड़ पुराण में बिल्कुल श्रेष्ठ तरीके से इन बातों का जिक्र है।
तो अब तो आप समझ गए कि कौवे के माध्यम से जब संकेत प्राप्त होता है तो ये कोई साधारण नहीं है या फिर ये लोक मान्यता के आधार पर ये संकेत नहीं है। इन बातों को समझने के लिए मैंने आपको ये सबसे पहले बता दिया कि कौवा महत्वपूर्ण क्यों है, क्यों इसके संकेतों की बात मैं आपको बताने जा रही हूँ। सर्वप्रथम तो एक चीज़ समझ लीजिए कि यदि आपने छत पे दाना डाला, रोटी रखे, श्राद्ध पक्ष का खाना रखा, कुछ भी रखा आपने, यदि कौवा आपके घर का भोजन स्वीकार किया तो आप समझिए अब आपके ऊपर pitradosh नहीं है। चाहे कोई आपको झूठ बोले कुंडली देखकर किसी भी स्थिति में, मैं दावे के साथ कर सकती हूँ कि यदि कौवे ने आपका भोजन ग्रहण किया तो मानिए कि आपके ऊपर pitradosh अब नहीं है। आप किसी अन्य कष्ट से पीड़ित हो सकते हैं, परंतु pitradosh तो आपके ऊपर नहीं है। तो यदि आपका भोजन पितृपक्ष के दौरान एक भी दिन कौवे ने ग्रहण किया है, आपका रखा हुआ, तो आप समझिए कि अब pitradosh समाप्त हो चुका है। सबसे पहला संकेत तो ये समझिए। दूसरा संकेत आपको बताती हूँ कि यदि आप छत पे देखें, किसी आपके घर के बाहर पेड़ है, बालकनी है, कहीं भी देखें और पितृपक्ष के अंदर ही आपने ये चीज़ देखी है, अन्य समय की बात बिल्कुल नहीं है, पितृपक्ष के अंदर ही आपने देखी है या फिर जो दो दिन बाकी है उसमें आप देखें तो कौवा यदि कौ चोंच में तिनका लेकर के और बैठा है तो समझिए कि धन लाभ आपको होने वाला है। जैसे ही पितृलोक को आपके पितृ प्रस्थान करेंगे वैसे ही आपके जीवन में लक्ष्मी की कृपा होने वाली है, आपका भाग्योदय होने वाला है। तो इस चीज़ को आपको आप समझिए, कौवे के इस संकेत को साधारण न जाने दें। निश्चित रूप से पितृलोक लौटने के बाद जो है आपके पितृ धन संपदा से आपको मालामाल करेंगे। और यदि आपने जोगे भोगे की कहानी, जो कि पितृपक्ष की पौराणिक कथा है, उसको सुने होंगे तो जानते हैं कि पितृलोक को जैसे ही पितृ आ, उनके पितृ लौटे वैसे ही भोगे को मालामाल कर गए, क्योंकि उनकी दया दृष्टि जो थी वो पड़ गई थी। तो जिसके ऊपर पितरों की दया दृष्टि पड़ जाती है उसके जीवन में धन संपदा की कमी नहीं रहती है, रोग बीमारी कलह कलेश सबसे छुटकारा मिल जाता है। वैसे ही देवताओं के साथ जैसे आपको देवताओं की पूजा करते हैं, जैसे देवताओं की कृपा के लिए आप परेशान रहते हैं, वैसे हमारे पितरों का आशीर्वाद, हमारे पितरों की कृपा भी बहुत आवश्यक है। यदि आपने सारे जो है देवी देवताओं की पूजा की, अपने पितरों को प्रसन्न नहीं किए, तो ऐसा भयंकर pitradosh लगता है कि सारी पूजा पाठ सारे काम आपके व्यर्थ चले जाते हैं। और पितृ पक्ष से बचने के लिए आप बड़ी-बड़ी पूजाएं करते हैं, लेकिन एक चीज़ आपको बता दूं कि आपका pitradosh समाप्त होता ही नहीं है। होता तभी है जब आप अपने द्वारा इन छोटे-छोटे कामों को करते हैं, जो कि मैं कई बार आपको कई वीडियो में बताई हूँ, आप लोग सुने भी हैं उस वीडियो को, तो उस प्रकार ही समाप्त होता है। किसी बड़ी पूजा से बहुत बड़ा pitradosh समाप्त भी जल्दी नहीं होता है।
दूसरा संकेत आपको बताती हूँ दोस्तों, जैसे ही आप जानते हैं कि जैसे ही पितृपक्ष की अमावस्या आती है और अमावस्या समाप्त होती अगले दिन शारदीय नवरात्रि प्रारंभ हो जाएगा। तो शारदीय नवरात्रि में तो माता आएंगी ही, उसके पूर्व यदि कौवे ने आपको ये संकेत दिया, कौन सा संकेत, कि यदि कौवा कहीं बैठ करके आपके छत पे यदि बैठा है तो बेहद शुभ शकुन है। छत पे बैठ करके कौवे ने यदि अपनी पीठ को अपने चोंच से खुजलाना शुरू किया, अपने पंखों को झाड़ना शुरू किया, तो इससे ये समझा जाता है कि घर के ऊपर pitradosh नामक जो चीज़ है, दोष है, वो समाप्त हो रही है और घर में लक्ष्मी का आगमन होने वाला है। और ये आपको यदि संकेत मिलता है तो शत प्रतिशत समझें कि अब आपकी गरीबी दूर होने वाली है। ऐसे ही दोस्तों, जब आपने श्राद्ध पक्ष में पिंडदान किया, कराया और जब आप ब्राह्मण के निमित्त भोजन करा रहे हैं या फिर श्राद्ध का भोजन आप कहीं छत पे रख रहे हैं और उस भोजन का एक निवाला यदि कौवे ने खा लिया तो समझें कि आपके पितरों तक सीधा वो पहुंचेगा। क्योंकि मैं आपको पूर्व में ही बताई हूँ कि भगवान राम का ये आशीर्वाद समझिए कि जो भी भोजन कौवा ग्रहण करेगा पितृपक्ष के दौरान वो सीधे आपके पितरों तक पहुंचेगा। तो इसलिए आप समझिए कि आपके पितृ तृप्त हैं, प्रसन्न हैं और उनकी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। और मात्र साल भर के अंदर यदि आपने ये संकेत देखा, आपने पितरों के निमित्त आपने श्राद्ध तर्पण सब कुछ किया, तो समझिए कि जीवन में आने वाली कठिनाइयाँ समाप्त हो रही हैं और लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होने वाली है। तो दोस्तों, ये बहुत छोटी सी जानकारी थी, लेकिन इस जानकारी को बिल्कुल साधारण न समझे, ये जानकारी भाग्योदय कराने वाली जानकारी है। तो वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह की जानकारियाँ आपको प्राप्त होती हैं और उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।